Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत स्वास्थ्य परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। भारतवर्ष में दिन प्रतिदिन बीमारियों से संबंधित समस्याएं बढ़ती ही जा रही हैं, तो हमारे इस Rajyoga education and research foundation Brahmakumari संगठन की सहयोगी संस्था में विभिन्न विंग हैं और उसमें से एक है मेडिकल विंग, जिसका उद्देश्य है सामान्य बीमारियों की जानकारी देना और उसका उपाय बताना। तो आज का जो ये विशेष प्रोग्राम देश की तमाम महिलाओं पर समर्पित है। 21वीं सदी की महिलाएं दया, प्रेम, करुणा की देवी होने के साथ-साथ आज एक स्वावलंबी, महत्वाकांक्षी, दूरदर्शी और एक महान योद्धा स्वरूप है। अगर हम इतिहास के पन्नों को पलटा कर देखेंगे तो पाएंगे कि देश की रक्षा में जितना योगदान पुरुषों का रहा है, उतना ही योगदान महिलाओं का भी रहा है। परिवार में देखेंगे, परिवार की जिम्मेदारी संभालते हुए, बच्चों को संभालते हुए, समाज के क्षेत्र में भी समाज को उच्च स्तर तक पहुंचाने में महिलाओं की विशेष भूमिका रही है। लेकिन महिलाएं समाज, परिवार की जिम्मेदारी निभाते निभाते इतना व्यस्त हो जाती हैं कि वो अपने ऊपर ध्यान नहीं दे पाती हैं या फिर अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रख पाती हैं और कई छोटी-छोटी समस्याओं को या बीमारियों को नज़रअंदाज कर देती हैं, जो कि आगे चलकर एक गंभीर रूप ले लेती हैं। तो आज हम इस स्वास्थ्य परिचर्चा में बात करने जा रहे हैं महिलाओं के संबंधित स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं के बारे में, और इसके लिए हमारे बीच में है स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुष्पा पांडे जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वास्थ्य परिचर्चा में स्वागत है।
नमस्कार, ओम शांति।
आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आप अपना इंट्रोडक्शन हमारे दर्शकों को देंगी क्या?
अ, मैं स्त्री रोग विशेषज्ञ लगभग तीस वर्ष से हूँ और जबलपुर जो मध्य प्रदेश में स्थित है वहाँ पर बॉम्बे हॉस्पिटल काफ़ी बड़ा हॉस्पिटल है, तो वहाँ पर तीस साल से स्त्री रोग विभाग को देखती हूँ और साथ ही साथ जो राजयोग एजुकेशन रिसर्च फाउंडेशन का जो ये जो यहाँ पर मेडिटेशन सिखाया जाता है brahmakumaris का, उसका मैं तीस वर्षों से प्रैक्टिस भी कर रही हूँ, तो उसको अपने मैं पेशेंट्स पे अप्लाई भी करती हूँ।
जी। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी जी, ये तो है इंट्रोडक्शन की बातें। तो जैसा कि पुष्पा पांडे जी मैंने आपको बताया आ, कि महिलाएं आज के इस दौर में भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में अपना ध्यान नहीं दे पाती हैं या फिर अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं दे पाती हैं, तो महिलाओं को क्या-क्या स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आ सकती हैं?
जी। जी। जी जी।
हमारे देश में महिला तो 50% है ही, लेकिन वो अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रख पाती हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उनको स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता ही बहुत कम है।
हम्म।
तो पहले तो हमें नारियों को जागरूक करना पड़ेगा कि अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हों।
जी जी।
तो पहले तो ये समझना पड़ेगा कि स्वास्थ्य वास्तव में अर्थ उसका होता क्या है। कई लोग तो यही समझते हैं कि अगर हमको कोई बड़ी बीमारी नहीं है, डायबिटीज़ नहीं है, हाइपरटेंशन नहीं है, कोई ऐसी गायनिक कोई छोटी छोटी हाँ तो ये सोचते हैं कि हम आ, मतलब स्वस्थ हैं।
जिससे वो छोटी-छोटी बीमारियों को नज़रअंदाज कर देती हैं। जी। जी।
लेकिन वास्तव में स्वास्थ्य का अर्थ ये होता है कि शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक रूप से स्वस्थ रहना।
ये बहुत अच्छी बात कही Pushpa Pandey जी आपने कि शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से हमें स्वस्थ रहना है।
हाँ, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर मान लीजिए हमारी बॉडी में अभी फिजिकल प्रॉब्लम, जैसे शरीर में कोई अभी बीमारी नहीं है, हाँ, तो इसका मतलब हम ये नहीं है कि हम स्वस्थ हैं पूरी तरह से।
जी। जी जी। हम्म हम्म। जी। जी।
हो सकता है हमारे जो अंदर के जो अंग हैं उनमें सब क्लिनिकल लेवल जिसको कहा जाता है, जो अभी डॉक्टर नहीं पता लगा पाता है, जो डॉक्टर जब पता लगाता है उसको क्लिनिकल लेवल कहा जाता है।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
तो हमारे पास जो पेशेंट आते हैं वो काफ़ी लेट आते हैं।
जी।
तो सब क्लिनिकल लेवल अर्थात अगर पहले ही उसका पता लगा लिया जाए कि बीमारी आने वाली है इस व्यक्ति में, वो पता लग जाए तो बहुत अच्छे से हमारे देश का जो इंसिडेंस है डिजीज़ का वो बहुत कम हो जाएगा।
जी।
तो महिलाओं में दो प्रकार की हो सकती है। एक तो कॉमन बीमारी होती है जो कि पुरुषों में भी होती है, सभी में होती है, जिसको हम नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं, और उसमें diabetes, hypertension, cancer, cardiac problem, मतलब हार्ट अटैक होना, है ना, ये जनरल शब्दों में कहेंगे कि जिसको कि कहते हैं कि वो वो हार्ट अटैक हो गया जनरल शब्दों में, और हम उसको मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कहते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म। जी। जी जी।
तो ये सब तो उसमें महिलाओं में भी हो सकता है, वो कॉमन ही है।
जी जी।
हाँ, लेकिन एक अंतर ज़रूर है। एक अंतर ये है कि जो ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ में जैसे हार्ट अटैक होता है, तो हार्ट अटैक 45 साल तक जो महिला में संभावना कम होती है।
जी। अच्छा। हाँ, डॉक्टर Pushpa Pandey जैसे आपने कहा कि हार्ट अटैक नहीं होता, तो क्यों नहीं होता है डॉक्टर?
हाँ, क्योंकि महिलाओं में एक हार्मोन होता है जिसको ईस्ट्रोजन हार्मोन कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ईस्ट्रोजन हार्मोन ये रिलीज़ होता है जब से एडोलेसेंट एज या जब वो बच्ची किशोरी होती है, और मिनोपॉज, मिनोपॉज कहते हैं माहवारी बंद हो जाना, तब तक ये हार्मोन हर महिला की बॉडी में रहता है।
जी।
जब ये हर महिला की बॉडी में रहता है तो ये हार्मोन जो होता है ये कार्डियो प्रोटेक्टिव हार्मोन इसको कहते हैं।
जी।
कार्डियो प्रोटेक्टिव मतलब कि वो हार्ट अटैक को प्रिवेंट करता है, हार्ट को सेफ करता है, इसलिए ये संभावना कम हो जाती है। लेकिन 45 साल के बाद चूँकि हार्मोन ख़त्म हो जाता है, हार्मोन ख़त्म होने से फिर उसमें संभावना उतनी हो जाती है जितनी पुरुषों में होती है।
जी जी।
तो ये तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ की बात हुई। और दूसरी महिलाओं में कम्युनिकेबल डिजीज़ जिसको हम कहते हैं, जैसे कि मलेरिया, इन्फेक्टिव डिजीज़ कहा जाता है इसको, है ना, कि जैसे जिस एरिया में मलेरिया है तो मलेरिया तो होगा ही, हाँ।
जी जी। जी। हम्म हम्म।
अब फाइलेरिया है जिस एरिया में तो वहाँ भी फाइलेरिया।
ये फाइलेरिया क्या होता है?
ये फाइलेरिया जो होता है ये भी जिसको हिंदी में हाथी पाँव कहते हैं, है ना, जिसमें हाँ काफ़ी पैर सूज जाता है, ये भी इन्फेक्टिव डिजीज़ ही होता है।
अच्छा। जी। जी जी।
और जैसे मलेरिया तो मच्छर काटने से होता है, तो ये तो कम्युनिकेबल डिजीज़ कहलाती हैं।
जी जी। जी।
तो ये तो पुरुषों में भी हो सकते हैं, महिलाओं में भी हो सकती हैं।
जी जी।
लेकिन इसके अलावा महिलाओं में जिसको हम गाइनिक्स प्रॉब्लम कहते हैं, गाइनिक्स प्रॉब्लम मतलब स्त्री रोग से संबंध और रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जो कि प्रजनन प्रणाली जिसको कहा जाता है हिंदी में, या जेनिटल सिस्टम कहा जाता है,
जी। जी जी। जैसे Pushpa Pandey जी आपने गायनिक प्रॉब्लम की बात कही, तो यहाँ ये जो रखा हुआ है मीनार्की टू मेनोपॉज, तो इसका अर्थ थोड़ा हमारे दर्शकों को समझाएंगे क्या?
टू मेनोपॉज। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ये जब किसी भी बच्ची को जब वो किशोरी में चेंज होती है तो उसको मेंसेस स्टार्ट हो जाता है।
जी। जी जी।
तो जब पहला मेंसेस स्टार्ट होता है तो उसको मीनार्की कहा जाता है।
जी।
और जैसे आप देख रहे हैं कि छोटी सी लड़की यहाँ पर खड़ी है, तो मतलब वो स्टार्ट, वो किशोरी अवस्था है, तो किशोर अवस्था स्टार्ट हो जाती है।
जी जी। जी जी।
और फिर मेनोपॉज कहा गया है।
जी।
मेनोपॉज अर्थात कि जब मेंसेस बंद हो जाता है, हाँ, तो शुरू होने से अंत तक का समय वो मेनार्की टू मेनोपॉज कहलाता है।
बंद होने का समय होता है।
ये हर महिला को इस फेज से गुजरना पड़ता है अगर वो नॉर्मल है, उसके अगर रिप्रोडक्टिव सिस्टम नॉर्मल है तो सबको इससे गुजरना पड़ता है।
जी जी।
और इसमें भी नॉर्मल और एबनॉर्मलिटीज होती हैं।
माने इसमें कोई घबराने की बात नहीं, इसको हर महिला को फेस करना पड़ता है और ये नॉर्मल ही होता है।
हर महिला को, हर महिला को।
जी। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, जैसे आपने बताया कि गायनिक समस्याएं जो होती हैं, तो और क्या हो सकती हैं समस्याएं?
हाँ, गाइनिक्स जो होती हैं वो समस्याएं रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जिसको कि फीमेल जेनाइटल सिस्टम कहते हैं,
जी।
उससे संबंधित जितनी भी बीमारियां होती हैं वो गायनिक प्रॉब्लम्स कहलाती हैं। तो पहले हम ये समझ लें कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम या जेनिटल सिस्टम में क्या-क्या भाग आते हैं।
जी।
तो ये मॉडल में बहुत क्लियर ये बतलाया हुआ है, छोटा सा मॉडल है।
जी।
तो इसमें आप सामने देख रहे हैं तो जो सामने है ये इसको यूरिनरी सिस्टम कहते हैं या ब्लैडर कहते हैं, मतलब कि जहाँ से पेशाब बनती है और इस प्रणाली को उत्सर्जन तंत्र भी हिंदी में कहा जाता है, है ना।
हम्म हम्म। हम्म हम्म जी।
तो ये सामने है और उसके जो पीछे है, ये पीछे हमारा जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिस्टम जो आंतें होती हैं वो दिखाया है।
जी।
दोनों के बीच में प्रजनन प्रणाली होती है और प्रजनन प्रणाली, हाँ, प्रजनन प्रणाली या फीमेल जेनाइटल सिस्टम इसको कहा जाता है।
प्रजनन प्रणाली, जी।
तो इसके जो भाग होते हैं और इनके भागों में, तो इसमें सबसे जो नीचे का भाग होता है ये वेजाइना कहलाता है।
जी। हम्म हम्म। हम्म जी।
वेजाइना, उसके ऊपर का भाग वो गर्भाशय या यूट्रस कहलाता है और इसके यहाँ पर आप डार्क पिंक कलर का देख रहे हैं, ये ओवरी कहलाता है।
हम्म। जी।
और इसके साथ ही साइड में जो कि इसमें दिया हुआ है, यहाँ पर बहुत ही सुंदर इसमें बतलाया हुआ है कि ये ओवरी है, हाँ, या जिसको हिंदी में अंडाशय कहा जाता है।
हम्म हम्म। हम्म
हर महिला में दो अंडाशय होते हैं और उसके साथ ही ये नली है जिसको फैलोपियन ट्यूब कहा जाता है।
हम्म। जी।
तो वेजाइना हो या यूट्रस गर्भाशय हो, फैलोपियन ट्यूब हो या फिर ओवरीज हो, इनमें अगर कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो वो गायनिक्स प्रॉब्लम में आती है।
हम्म हम्म। जी जी।
तो इसमें या तो हार्मोन से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसका जो कंट्रोल होता है वो मस्तिष्क से होता है, जिसको हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एड्रिनल एक्सिस कहा जाता है।
जी। जी।
तो अगर कुछ प्रॉब्लम हाइपोथैलेमस में,
हाइपोथैलेमस क्या होती है?
हाइपोथैलेमस मस्तिष्क में एक भाग होता है जो कि इमोशनल एक्टिविटी को कंट्रोल करता है, वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है।
जी। जी जी। हम्म हम्म।
तो वहाँ से कंट्रोल होता है पिट्यूटरी, और पिट्यूटरी भी एक ग्लैंड होती है जिसको मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। वहाँ से भी हार्मोन रिलीज होते हैं और वो हार्मोन इनको ओवरीज को, एड्रिनल एक और ग्लैंड होती है, उसके बाद फिर ये ओवरीज होती हैं, तो ओवरीज में हार्मोन रिलीज होना ना रिलीज होना ये ऊपर से पूरा कंट्रोल होता है।
जी जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो प्रॉब्लम इस सिस्टम में हो जाती है, तो गायनिक्स प्रॉब्लम में ये सारा सिस्टम इन्वॉल्व होता है। साथ ही साथ जो ब्रेस्ट है, ब्रेस्ट में भी आजकल बहुत सारी समस्याएं आ गई हैं, कैंसर भी हो जाता है, गठान भी हो जाती है।
जी।
तो बहुत सारे पेशेंट हम स्त्री रोग विशेषज्ञों के पास आते हैं।
हम्म। अच्छा, और किस प्रकार के पेशेंट डॉक्टर Pushpa Pandey जी आपके पास आते हैं?
इसके अलावा?
हाँ, तो ये जो तकलीफ़ें, ये विभिन्न तकलीफ़ों के रूप में आते हैं, है ना।
जी।
विभिन्न तकलीफ़ों अर्थात विभिन्न, जैसे हमने कहा कि बीमारियां, तो इसमें क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कभी-कभी महिलाओं को समझ में भी नहीं आता है कि हम क्या हो रहा है हमको, हम डॉक्टर के पास जाएं कि नहीं जाएं, ये नॉर्मल है कि नहीं नॉर्मल है, है ना।
कि क्या हो रहा है हमको। हम्म हम्म।
तो यूजुअली जो होता है कि थोड़ा सा वेजाइनल डिस्चार्ज जो होता है तो वो नॉर्मल होता है, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाता है तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए।
हम्म हम्म।
और उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे वेजाइना, हाँ, वेजाइना जो होता है ये छोटा सा गर्भाशय के पास जो बाहर का जो भाग होता है, इसमें अगर इन्फेक्शन हो गया तो फिर पेशेंट डॉक्टर के पास आती है।
जी। जी जी।
तो बहुत सारी महिलाएं जब आती हैं तो उनको ये पता ही नहीं रहता है कि हमको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, तो कब जाना चाहिए, वो उसको नॉर्मल कभी-कभी समझते हैं। तो अगर बहुत ज़्यादा वेजाइनल डिस्चार्ज होता है तो वो इन्फेक्शन हो सकता है। और इन्फेक्शन कहाँ-कहाँ का हो सकता है, ये गर्भाशय के नीचे का भाग का इन्फेक्शन हो सकता है, जिसको हम वेजिनाइटिस कहते हैं, क्योंकि वेजाइना का इन्फेक्शन वेजिनाइटिस कहलाता है। और गर्भाशय जो होता है, और गर्भाशय के नीचे का एक भाग जो होता है उसको सर्विक्स कहा जाता है। सर्विक्स का जो इन्फेक्शन होता है सर्विसाइटिस, अर्थात पूरे प्रजनन प्रणाली में कहीं भी इन्फेक्शन हो सकता है। तो इन्फेक्शन के कारण या तो डिस्चार्ज होता है, या तो नीचे पेट में दर्द होता है, या तीसरी बात कि मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी, मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी मतलब कि माहवारी इरेगुलर हो जाना, उसके कारण भी ये इन्फेक्शन के कारण हो जाता है।
हाँ, डॉक्टर Pushpa Pandey जी, आपने बताया कि पूरी प्रजनन प्रणाली में इन्फेक्शन हो सकता है, तो हमारी महिलाओं को कई बार डर के कारण या संकोच के कारण वो डॉक्टर के पास नहीं जाती हैं, लेकिन आपने कहा है कि सलाह लेना बहुत ज़रूरी है डॉक्टर की, और डॉक्टर के पास हमें इसके लिए ज़रूर जाना चाहिए, डरना नहीं चाहिए या फिर संकोच नहीं करना चाहिए।
जी जी। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि डिस्चार्ज वाले पेशेंट लेट में आते हैं और पता चलता है कि उनको कैंसर है।
हम्म। तो जी, झिझक के कारण पहुंचते नहीं।
झिझक के कारण पहुंचते नहीं। हमारे पास तो इतने सारे पेशेंट्स आते हैं क्योंकि कार्सिनोमा सर्विक्स हमारे इंडिया में बहुत कॉमन है, और बाकी ही जगह का तो कैंसर देखिए दिखाई देता है और ये कैंसर तो दिखाई नहीं देता है।
हम्म। ग्रामीण क्षेत्र की विशेष महिलाएं नहीं पहुंच पाती हैं।
ग्रामीण क्षेत्र की विशेष महिलाएं हमारे पास कैंसर में आती हैं और बहुत लेट स्टेज में आती हैं, क्योंकि वो सोचती हैं कि ये जो डिस्चार्ज हो रहा है ये नॉर्मल है।
जी। जी जी।
तो समझना बहुत ज़रूरी है कि कार्सिनोमा सर्विक्स का इंसिडेंस तभी कम किया जा सकता है जब महिलाएं जागृत हों कि हमें डॉक्टर के पास जाना है, ये डिस्चार्ज कॉमन नहीं है।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
और मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी मतलब उनको ब्लीडिंग होती है तो वो सोचते हैं कि नॉर्मल है वो उनको, और हमारे यहाँ रूटीन चेकअप भी नहीं होता है, इसलिए बहुत लेट महिलाएं आती हैं हमारे पास।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
तो एक इन्फेक्शन हो गया, और दूसरा जैसे हम
अगर वो सही समय पर पहुँचे तो उस बीमारी का इलाज हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बहुत ही संभव है और ख़ास एक ग्रामीण महिलाओं के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि हमारे दर्शक भी इस बात को जानते हैं कि जो शहर की जो महिलाएं होती हैं वो तो फिर भी डॉक्टर से कंसल्ट करती हैं, लेकिन हमारी ग्रामीण की महिलाएं तो जब बिल्कुल कमज़ोर हो जाती हैं कैंसर के कारण, जब भोजन भी नहीं ले पाती हैं, तब उनके रिलेशन वाले उनको लेकर आते हैं और उस स्टेज में हम कुछ नहीं कर पाते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए अगर वो जल्दी आ जाएं, थोड़ा सा भी ये तकलीफ़ समझें तो आना चाहिए।
तो इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि आप सही समय पर डॉक्टर की सलाह लें और डॉक्टर के पास पहुँचें।
हम्म।
जी।
और फिर जो दूसरी, जैसे एक तो इन्फेक्शन हमने बतलाया, महिलाओं में वो प्रॉब्लम होती है।
हम्म हम्म। जी।
दूसरी प्रॉब्लम जो होती है वो गठान हो जाती है।
जी, गठान।
हम्म, गठान, तो गठान के विभिन्न रूप होते हैं।
हम्म हम्म।
तो जैसे कि गर्भाशय के भी अलग अलग पार्ट होते हैं।
हम्म।
गर्भाशय में एक बाहरी आवरण होता है, उसके बाद एक अंदर की लेयर होती है जिसको मस्कुलर लेयर कहते हैं, और तीसरी जो लेयर होती है बहुत पतली लेयर होती है जिसको एंडोमेट्रियम कहा जाता है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये जो गठान होती है या तो बाहर हो सकती है, बाहरी लेयर में हो सकती है, या बीच मस्कुलर लेयर में हो सकती है, या अंदर हो सकती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये जो मस्कुलर लेयर में जो होती है इसको फाइब्रॉइड कहा जाता है, फाइब्रॉइड यूट्रस कहा जाता है।
जी जी। हाँ जी। <clears throat>
और जब गर्भाशय के अंदर कैविटी में जब होती है तो इसको पॉलिप कहा जाता है, और यहाँ भी बाहर होता है तो भी इसको सब सीरोसल फाइब्रॉइड कहते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और कैंसर भी किसी भी भाग का हो सकता है। जो सबसे ज़्यादा हमारे देश में जो कैंसर कॉमन है वो कार्सिनोमा सर्विक्स है, जैसे अभी पहले भी हमने कहा।
हम्म।
और फिर किसी भी भाग का और कैंसर हो सकता है। कार्सिनोमा एंडोमेट्रियम जो होता है ये मेनोपॉज की एज में ज़्यादा होता है, तो यहाँ का भी कैंसर हो सकता है। तो कैंसर के प्रॉब्लम के कारण आती हैं। तो इसमें मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी ज़्यादा,
जो मेनोपॉज स्थिति है 45 से 50 के बीच।
पैंतालीस पचास के बीच में, उसको हम मेनोपॉज कहते हैं।
जी। जी जी।
तो उस स्टेज में कार्सिनोमा एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम अर्थात कि जो अंदर की जो लाइन होती है ना, उसमें कैंसर हो जाता है।
जी जी। हम्म। अच्छा।
लेकिन जो बाकी लोगों में जो कैंसर होता है, जो मैरिड लोगों में कैंसर होता है, अधिकतर जो कॉमन है, ये तो मेनोपॉज के बाद कैंसर होता है, वो कार्सिनोमा एंडोमेट्रियम है।
हम्म
लेकिन अधिकतर हमारे देश में जो कॉमन है वो कार्सिनोमा सर्विक्स है, ये मैरिड लोगों में ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म। जी।
और इसके अलावा जो और भी गायनिक्स प्रॉब्लम होती हैं, ये ओवरीज की, ओवरीज अर्थात अंडाशय। तो अंडाशय में विभिन्न प्रकार की बीमारियां हो सकती हैं।
हम्म।
एक तो फंक्शनल जिसको कहते हैं ओवेरियन सिस्ट हो जाता है, और जबकि हार्मोनल चेंजेस होते रहते हैं, मीनार्की जिसको हमने कहा कि जब शुरू की स्टेज में होता है तो भी फंक्शनल सिस्ट बन जाता है, और लेट स्टेज में भी थोड़ा फंक्शनल सिस्ट, तो वो हार्मोनल प्रॉब्लम के कारण होता है, वो इतना खतरनाक नहीं रहता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
लेकिन और भी सिस्ट बड़े बड़ी गठानें भी बन जाती हैं इसकी, या तो वो बिनाइन हो सकता है, बिनाइन मतलब कि जो कैंसर नहीं है, और जो कैंसर नहीं होता है, और एक जो होता है कैंसरस होती है।
हम्म। बिनाइन मतलब जो कैंसर नहीं। जी।
तो कैंसरस गांठ इसमें भी हो सकती है और एक बिनाइन गांठ भी हो सकती है। और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो आज हमारे देश में कॉमन हो गई है, जिसको कहा जाता है PCOS।
PCOS, ये क्या होता है पीसीओएस Pushpa Pandey ji, थोड़ा बताएंगे?
OS पीसीओएस का जो फुल फॉर्म होता है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, अर्थात कि इसमें बहुत सारे आप देख रहे हैं छोटे छोटे सिस्ट बन जाते हैं।
जी। जी जी।
नॉर्मल जो होता है वो हर मास एक दो ओवम बनता है और उसके बाद वो डेवलप होता है, फिर उसके बाद वो फूटता है और उसके बाद फिर मेंसेस स्टार्ट हो जाता है।
हम्म हम्म।
लेकिन इसमें बहुत छोटे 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 सिस्ट बन जाते हैं और ये लाइफस्टाइल डिजीज़ होती है।
जी। जी।
तो आजकल लाइफस्टाइल के कारण जो हार्मोन इम्बैलेंस होता है महिलाओं में, तो जैसे हमने पहले कहा ना कि ईस्ट्रोजन हार्मोन रहता है, तो ईस्ट्रोजन हार्मोन जो होता है वो कम हो जाता है।
हम्म हम्म। ये एस्ट्रोजन हार्मोन्स क्या कहलाता है Pushpa Pandey ji?
Oestrogen hormone ये ओवरी से रिलीज होता है, यही अंडाशय से रिलीज होता है।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन जब पीसीओएस होता है तो ईस्ट्रोजन की जगह एंड्रोजन रिलीज होने लगता है और एंड्रोजन या टेस्टोस्टेरोन जो होता है वो पुरुषों में रिलीज होता है।
हम्म हम्म। एंड्रोजन एंड ये इसके बारे में थोड़ा डिटेल बताएंगे क्या होता है?
टेस्टोस्टेरोन, ये टेस्टोस्टेरोन ये फीमेल्स का नॉर्मल नहीं है, फीमेल्स में ये इसका जो मात्रा होती है काफ़ी कम होती है।
हम्म। अच्छा।
लेकिन जब पीसीओएस होता है तो इसमें टेस्टोस्टेरोन जो मेल हार्मोन है उसकी मात्रा बढ़ जाती है, तो ये छोटे हाँ छोटे छोटे सिस्ट बन जाते हैं, वो फटते नहीं हैं।
हम्म। हम्म। उसकी मात्रा बढ़ जाती है, मेल हार्मोन्स की मात्रा बढ़ जाती है। जी जी।
फिर उसके बाद ये तो ओवरीज की प्रॉब्लम होती है।
हम्म हम्म।
इसके बाद हमारी जो फेलोपियन ट्यूब इसको कहा जाता है, नलिका कहा जाता है, तो ये जो नलिका होती है, देखिए इसमें सूजन सूजन आ जाती है जिसको सेल्पिंजाइटिस कहते हैं, और इसका भी कैंसर हो सकता है, लेकिन ये कैंसर बहुत कम कॉमन है।
जी जी। हम्म। हाँ जी। हम्म हम्म। अच्छा।
तो सबसे ज़्यादा कॉमन कार्सिनोमा सर्विक्स है।
हम्म हम्म।
तो इसके भी जितने भी या तो गठान हो सकती है, या तो इन्फेक्शन हो सकता है, या तो कैंसर हो सकता है, या फिर सिस्ट बन सकती है।
हम्म हम्म।
फिर इसके साथ ही और भी बहुत सारी महिलाएं ब्रेस्ट की प्रॉब्लम से आती हैं, तो ब्रेस्ट में भी दोनों तरह के हो सकते हैं, या तो कैंसर भी हो, कैंसर भी हो सकता है, साथ ही साथ गठाने भी हो सकती हैं।
जी। कैंसर ब्रेस्ट में और ये गठाने भी हो सकते हैं। जी जी हाँ जी।
तो युवा वर्ग में भी आजकल कैंसर बहुत कॉमन है,
हम्म हम्म। अच्छा, ब्रेस्ट कैंसर।
ब्रेस्ट कैंसर, क्योंकि वो भी लाइफस्टाइल के कारण है।
अच्छा।
तो एक हमारे पास एक 20 साल की, आप सोचिए 20 साल की जो है, हाँ बहुत छोटी उम्र, अब इतनी छोटी उम्र में कैंसर होना हम तो कभी सोच भी नहीं सकते।
हम्म हम्म। बहुत छोटी उम्र है। जी। हम्म हम्म।
और इतनी लेट स्टेज में वो आई, स्टेज थ्री में आई, स्टेज थ्री में।
अच्छा। उसके पहले मालूम ही नहीं चला।
मालूम ही नहीं चला था, क्योंकि अवेयरनेस ही नहीं है ना लोगों में कि कैंसर भी हो सकता है, गठान हो सकती है।
अच्छा।
कभी-कभी महिलाओं में छोटी-छोटी गठान, हमारे पास बहुत सारी ऐसे महिलाएं आती हैं और कैंसर की जो गठान होती है उसमें खास ये होता है कि दर्द बिल्कुल नहीं होता है, तो महिलाएं इसको बहुत इग्नोर करती हैं और जब बिल्कुल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तब आती हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
तो दोनों तरह की गठान होती है इसमें, या तो बिनाइन जिसको कहा जाता है वो भी गठान होती है और एक कैंसरस गठान होती है।
हम्म। अच्छा। जी।
तो बिनाइन जो गठान होती है वो ऐसे घूमती है, है ना, उसको वो घूम जाती है, और जो कैंसर की जो गठान होती है वो फिक्स होती है, और कैंसर की गठान में कभी दर्द नहीं होता है।
जी।
तो
तो ये आम महिलाओं को या आम व्यक्तियों को तो मालूम ही नहीं चलता कि ये गठान किस चीज़ की है, इसका तो मालूम डॉक्टर ही पता लगा सकता है।
किस चीज़ की है, हाँ,
इसलिए महिलाओं को विशेष डॉक्टर को दिखाना चाहिए, अगर इस प्रकार की कोई गठान देखने को मिलती है तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए।
तो इस तरह की प्रॉब्लम से हमारे पास आते हैं पेशेंट्स।
जी। आ, आपने तो बताई किस तरह की प्रॉब्लम से पेशेंट आपके पास पहुंचते हैं और आपने कुछ समस्याएं भी बताई।
जी जी।
डॉक्टर Pushpa Pandey जी, अब मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, जैसे आपने कुछ एज के बारे में बताया, तो ये टीन एज क्या है, किशोर अवस्था जिसको कहते हैं, और उसमें क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं?
किशोरावस्था जिसको हम एडोलेसेंट कहा जाता है, तो एडोलेसेंट एज और टीन एज में थोड़ा सा अंतर है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है।
जी। हम्म हम्म। हम्म
एडोलेसेंट एज वो होता है जबकि बच्ची किशोरावस्था में चेंज होती है तो उसके बॉडी में कुछ कुछ चेंजेस आने लगते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, बॉडी में।
बॉडी में उसकी ग्रोथ बढ़ने लगती है, क्योंकि ये एज होती है जब बच्ची किशोरावस्था में चेंज होती है तो हाइट बढ़ती है, हाइट बढ़ती है, उसके बाद ब्रेस्ट नोड्यूल आते हैं, क्योंकि ब्रेस्ट डेवलपमेंट जिसको हम सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर्स कहते हैं, तो सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर्स इस समय हार्मोन अब रिलीज होने लगता है ओवरीज से, तो ओवरी से ईस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज होता है और उसके कारण बॉडी में चेंजेस आते हैं जिसको सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर कहा जाता है।
जी। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
तो ब्रेस्ट डेवलप होता है, ब्रेस्ट डेवलप होने के बाद फिर हेयर्स बॉडी के डिफरेंट पार्ट में डेवलप होने लगते हैं।
जी।
तो इसमें ये कुछ समय तक चलता है और उसके बाद फिर मेनार्की, जिसको हमने कहा फर्स्ट मेंसेस स्टार्ट हो जाता है, तो वो स्टार्ट हो जाता है।
जी।
तो इसको हम एडोलेसेंट एज कहते हैं।
जी जी।
तो एडोलेसेंट एज की जो शुरुआत होती है वो आजकल ग्यारह साल से, ग्यारह साल के पहले से भी शुरू हो जाती है, क्योंकि ग्यारह साल तक तो आजकल लोगों का मेंसेस आ जाता है।
जी जी। जी, ये तो आपने बताया कि शारीरिक चेंज होते हैं, तो मानसिक चेंज भी होते होंगे।
हाँ, मेंसेस नहीं, अभी तो और आ, मतलब टीन एज जो है ना, टीन एज और उसमें हम डिफरेंस ये अभी बतला रहे हैं।
हम्म। जी।
मानसिक चेंज तो होते ही हैं, लेकिन अभी जो टीन एज और एडोलेसेंट एज, उसमें थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस है।
जी जी जी।
तो जैसे एडोलेसेंट एज हमने बतलाया कि थोड़ा सा और अर्ली स्टार्ट हो जाता है, और जो टीन एज होता है थर्टीन, मतलब थर्टीन से स्टार्ट होता है, तो ऑलमोस्ट दोनों मिलता है।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म।
और ये जो टीन एज में भी बॉडी में चेंजेस आते हैं, तो ये बहुत सेंसिटिव एज होती है।
जी।
इसमें जैसे आपने पूछा तो इसमें फिजिकल चेंजेस भी आते हैं और साथ ही साथ ये अपने साइकोलॉजिकल चेंजेस भी आते हैं, तो दोनों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
और मेंटल चेंजेस।
साइकोलॉजिकल चेंजेस भी इसलिए आते हैं क्योंकि उसके बॉडी में चेंजेस आते हैं, तो वो और हार्मोनल चेंजेस भी आते हैं, उसके कारण एक कन्फ्यूज़न की एज हो जाती है उसको।
हम्म। अच्छा अच्छा।
और हार्मोन के कारण दोस्तों के प्रति अब ज़्यादा अट्रैक्शन हो जाता है, माँ बाप को छोड़कर वो दोस्तों के प्रति ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं, और साथ ही साथ जो अपोजिट सेक्स की ओर जो अट्रैक्शन वो भी हो जाता है।
हम्म।
और अगर इस समय ध्यान नहीं दिया जाए तो आजकल थोड़े से अपराध भी इसमें बढ़ने लगे हैं, क्योंकि जो मीडिया है, सोशल मीडिया के कारण लोगों को इन्फॉर्मेशन गलत होती है, क्योंकि इसमें सेक्सुअल चेंजेस भी आते हैं, बहुत सारे केस देखने लगे हैं, क्योंकि बहुत सारे बड़े-बड़े अपराधों में देखा गया है कि टीन एज वाले इन्वॉल्व हैं, जो कि पहले हाँ बहुत ज़्यादा ऐसा हो गया।
बढ़ने लगे हैं। हम्म हम्म। जी जी। आजकल बहुत केस देखने को मिलते हैं। हाँ जी। हम्म। हम्म हम्म। आजकल तो उन बच्चों की जेल भी हाँ है। मैं जी।
उसका कारण ही यही है कि उनका जो सोशल मीडिया है उसके कारण उनको इन्फॉर्मेशन मिलती है, उनको सही इन्फॉर्मेशन मिल ही नहीं पाती है कि बॉडी में नॉर्मल चेंजेस क्या होते हैं, उसमें हार्मोनल चेंजेस क्या हैं।
जी।
तो इसमें पेरेंट्स का काफ़ी बड़ा रोल होता है।
Pushpa Pandey जी, इसके बारे में हम और आगे बात करेंगे, लेकिन हमारे दर्शकों को आप बताएंगे कि इसके लिए मेडिटेशन का क्या रोल हो सकता है, क्योंकि अभी समय हो गया है, तो इसके बारे में हम आगे एपिसोड में बात करेंगे।
मेडिटेशन का रोल बच्चों में, अभी हम एडोलेसेंट एज की बात कर रहे थे, तो एडोलेसेंट एज में तो है ही, लेकिन उनके पेरेंट्स का भी बहुत ज़्यादा रोल है कि अगर पेरेंट्स को नॉलेज होती है और वो बैलेंस रहते हैं, तो जो बिहेवियर होता है एडोलेसेंट एज का, वो थोड़ा इरिटेबल हो जाते हैं, उनको वो टैकल कर सकते हैं, उनको फ्रेंड जैसा व्यवहार कर सकते हैं, क्योंकि खुद ही बैलेंस रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी जी। हाँ जी। जी।
लेकिन चूँकि आज पेरेंट्स खुद ही परेशान रहते हैं, खुद ही स्ट्रेस में रहते हैं, तो मेडिटेशन से चूँकि खुद का स्ट्रेस भी जाता है, तो जब खुद बैलेंस रहेंगे तो बच्चों का भी वो स्ट्रेस मैनेज कर सकते हैं। इसीलिए अगर मेडिटेटिव लाइफस्टाइल सीखी जाए तो बहुत ही अच्छी होती है।
आज आपको क्या-क्या जानकारी मिली, जैसे कि महिलाओं से संबंधित जानकारी आपको मिली कि महिलाओं में क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं और जो भी समस्याएं हैं उसको नज़रअंदाज ना करें या खुद डॉक्टर ना बने। इस डॉक्टर की सलाह लेने के लिए ज़रूर जाएं। हालांकि आजकल उपलब्ध है कि यूट्यूब में आप कुछ-कुछ बातें देख लेते हैं और घर में ही सीख लेते हैं, लेकिन ज़रूरी है डॉक्टर को चेकअप कराना। तो आप, मैं चाहती हूँ कि आप डॉक्टर से सलाह लें और हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहेंगे। हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, ओम शांति।
नमस्कार, ओम शांति।